नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दुर्गा पूजा के लिए प्रशासन तैयार, 10 जोन में बटा शहर ranchi. राजधानी में दुर्गा पूजा के दौरान विधि व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए 250 मजिस्ट्रेट, 300 पुलिस अफसर और 2000 से अधिक पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। इस संबंध में डीसी और एसएसपी ने ज्वाइंट ऑर्डर जारी किया है। बता दें, जारी आदेश के मुताबिक पूजा पंडालों में सुरक्षा के लिहाजा से मजिस्ट्रेट, पुलिस अफसर और महिला व पुरुष सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया। पूजा के दौरान विधि व्यवस्था की समस्या नहीं हो, इसके लिए पूरे ranchi जिले को 10 जोन में बांटा गया है। हर जोन में 4-5 थाने के लिए एक मुख्यालय बनाया गया है। मुख्यालय में जोनल पुलिस पदाधिकारी की प्रतिनियुक्ति की गई है। झारखंड में ओबीसी को 27% आरक्षण, रामेश्वर उरांव। झारखंड के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि झारखंड अलग होने के बाद से आज तक किसी भी सरकार ने ओबीसी आरक्षण बढ़ाने पर पहल तक नहीं की। ओबीसी को 27% आरक्षण मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि जल्द ही झारखंड में ओबीसी को 27% आरक्षण का बिल पारित होगा। झारखंड के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने शनिवार को ओबीसी समुदाय को जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण की मांग को लेकर हजारीबाग के केरेडारी कृषि फार्म मैदान में आयोजित महासम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। झारखंड में 2000 करोड़ की सड़क परियोजनाओं का काम शुरू। झारखंड में सड़कों को दुरुस्त करने और मजबूतीकरण के लिए लगभग 2000 करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं और अगले एक दो महीने में बहुत सड़कों की स्थिति बदली बदली दिखेगी। बता दें, इन सड़कों के लिए सड़क निर्माण विभाग ने पहले ही टेंडर की प्रक्रिया पूरी कर ली है और अब सड़कों पर काम शुरू होने वाला है। राजधानी ranchi में ही 150 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं पर काम शुरू हो रहा है। बता दें, कोविड के कारण पिछले दो वर्षों से सड़कों के निर्माण और मरम्मत पर कम राशि खर्च होती रही है। झारखंड में स्कूलों के विलय पर मांगी रिपोर्ट। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पिछली सरकार में स्कूलों के विलय किए जाने के बाद स्कूलों के बंद होने पर सभी उपायुक्तों से रिपोर्ट मांगी है। विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि कोरोना थमने के बाद ही सभी उपायुक्तों से इस पर रिपोर्ट मांगी गई है। उपायुक्तों से पूछा गया है कि पूर्व में किन वजहों से स्कूलों को बंद करने का निर्णय लिया गया। यह भी पूछा गया है कि जब स्कूल की स्थापना हुई थी तो उसकी क्या वजह थी तथा स्कूलों को फिर से खोले जाने की कितनी आवश्यकता है। बता दें कि मंत्री कई मौके पर बंद स्कूलों को फिर से खोलने की बात कह चुके हैं।
ईसाई धर्म अपना चुके 16 लोगों ने की घर वापसी। ईसाई धर्म अपना चुके तीन परिवार के 16 लोगों ने रविवार को ranchi में घर वापसी की। इसके लिए सरना स्थल एचईसी सेक्टर तीन में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बता दें, झारखंड आदिवासी सरना विकास समिति ने कार्यक्रम का आयोजन किया। इस दौरान विधिपूर्वक पूजा अर्चना की गई। इस मौके पर बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। घर वापसी होने पर झारखंड आदिवासी सरना विकास समिति ने सबको सम्मानित किया। बता दें, सरहुल पूजा स्थल पर हुए कार्यक्रम की अध्यक्षता संस्था के अध्यक्ष मेघा उरांव ने की है। हार्स ट्रेडिंग मामला। झारखंड में राज्यसभा चुनाव 2016 में हार्स ट्रेडिंग मामले में जगन्नाथपुर थाने में दर्ज प्राथमिकी के आरोपित एडीजी अनुराग गुप्ता पर चल रही विभागीय जांच पूरी हो गई है। बता दें, विभागीय कार्रवाई संचालन पदाधिकारी डीजी एमवी राव ने सेवानिवृत्त से पूर्व राज्य सरकार को अपनी अंतिम रिपोर्ट सौंप दी थी। इस रिपोर्ट में एडीजी अनुराग गुप्ता के विरुद्ध कोई ठोस साक्ष्य नहीं मिलने के कारण उन्हें क्लीन चिट दे दी गई है। अब डीजी एमवी राव की रिपोर्ट की समीक्षा करने के बाद राज्य सरकार अंतिम निर्णय लेगी। दुर्गा पूजा को लेकर ranchi उपायुक्त ने जारी किए निर्देश। दुर्गा पूजा को लेकर ranchi जिले की विधि व्यवस्था पुख्ता होगी, इसे लेकर ranchi उपायुक्त एवं एसएसपी ने संयुक्त आदेश जारी किए हैं। जिला प्रशासन ने दुर्गा पूजा समितियों से अपील की है कि कोविड नाइन्टीन की आशंका को देखते हुए पूजा में आडंबर न करें। आकर्षक लाइट, साउंड बॉक्स आदि का प्रयोग वर्जित रहेगा। वहीं पंडाल में विराजमान माता की प्रतिमा को कपड़े से चारों ओर से ढकने का निर्देश दिया गया है। बता दें, जबरन चंदा वसूलने की शिकायत पर कड़ी कार्रवाई भी की जाएगी। त्योहारों में फिर बढ़ रहा कोरोना संक्रमण। त्योहार के समय बाजार और सड़कों पर लोगों की भीड़ डरावने वाली है। बता दें, ज़्यादातर लोग बिना मास्क के सड़क पर नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही शहर के किसी भी बाजार में शारीरिक दूरी का पालन नहीं हो रहा है। इसी बीच ranchi में कोरोना संक्रमण में एक बार फिर से इजाफा हो रहा है। बता दें, रविवार को साप्ताहिक लॉकडाउन होने के बाद भी ranchi के अपर बाजार, मेन रोड, अरगोड़ा बाजार, हरमू सहित सभी प्रमुख बाजारों में लोगों की भीड़ नजर आ रही है। वहीं सड़क किनारे लगने वाली दुकानों के साथ स्थानीय कपड़े की दुकान भी खुली दिख रही थी। रसोईया के मानदेय मद में छः सौ रुपये ही देगी केंद्र सरकार। प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण मिड डे मील योजना में महिला रसोईया सह सहायिका के मासिक मानदेय के लिए केंद्र सरकार छः सौ रुपये ही देगी। बता दें, केंद्र सरकार ने पिछले दिनों हुई कैबिनेट की बैठक में इनके मासिक मानदेय के लिए पूर्व में लागू एक हज़ार रुपये की ही स्वीकृति प्रदान की है। इसमें छः सौ रुपये केंद्र सरकार देगी, जबकि राज्य अंश के रूप में चार सौ रुपये राज्य सरकार को वहन करने होंगे। चूँकि राज्य सरकार रसोईया सह सहायिका को एक हज़ार रुपये अतिरिक्त मानदेय देती है, इसलिए यह राशि पूर्व की तरह राज्य सरकार को ही वहन करना होगा।
झारखंड में कोरोना के नौ मरीज मिले हैं, जो ranchi से चार, पूर्वी सिंहभूम से तीन, रामगढ़ से एक, देवघर से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 108 है। भारत में उन्नीस हज़ार सत्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ पाँच है। हजारीबाग में हिंसक झड़प, एक दर्जन पुलिसकर्मी घायल। पिछले पाँच दिनों से अट्ठाईस सूत्री मांगों को लेकर विस्थापित रैयत मोर्चा की अगुवाई में चल रहा अनिश्चितकालीन धरना रविवार को खूनी संघर्ष में बदल गया। बता दें, किसी बात को लेकर पुलिस और रैयतों के बीच झड़प हुई। इसके बाद जमकर पथराव चले। बता दें, जवाब में पुलिस ने वाटर कैनन का प्रयोग किया। पुलिस पर लाठीचार्ज करने का भी आरोप है। पत्थरबाजी, लाठीचार्ज और भागम भाग में डेढ़ दर्जन रैयतों को चोट आई है। वहीं पेलावल इंस्पेक्टर सहित एक दर्जन पुलिसकर्मी भी घायल हो गए हैं। बता दें, घायलों का मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाज चल रहा है। वहीं मामूली रूप से घायल लोग और पुलिसकर्मियों को प्राथमिक इलाज के बाद मुक्त कर दिया गया है। हजारीबाग विधायक समेत 500 पर केस दर्ज। हजारीबाग सदर थाना में विधायक मनीष जायसवाल समेत 25 नामजद व 500 अज्ञात भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं समेत समर्थकों के विरोध सदर बीडीओ गुंजन कुमारी सिन्हा ने शनिवार को प्राथमिकी दर्ज कराई है। दर्ज प्राथमिकी में विधायक प्रतिनिधि मंडल अध्यक्ष समेत 25 को नामजद बनाया गया है, जबकि 500 अज्ञात समर्थक है। बता दें, मामले की सूचक के आवेदन पर कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन के उल्लंघन करने का आरोप लगाते हुए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट तीन धारा एक सौ अट्ठासी I P C इक्यावन भादवीय के तहत कांड संख्या तीन सौ अस्सी बाई इक्कीस दर्ज किया गया है। कोरोना काल में महिलाओं में बढ़ी नशा करने की प्रवृत्ति। राजधानी ranchi के कांके में स्थित सरकारी मेंटल हॉस्पिटल रिनपास में हर दिन 500 से अधिक मानसिक रोग पहुंचते हैं। बता दें, इनमें से 40 प्रतिशत मरीज युवा वर्ग से हैं। इन सभी में से 30 प्रतिशत महिलाएं ऐसी हैं जो नशे से मुक्ति चाहती है। बता दें, इन मरीजों में जीने की इच्छा नहीं दिखी। रिनपास के वरिष्ठ मनोचिकित्सा डॉक्टर सिद्धार्थ सिन्हा ने बताया कि कोरोना काल में महिलाओं में नशा करने की लत काफ़ी बढ़ी है। इसका मुख्य कारण कोरोना काल में घर में रहना और समाज से दूर होना है। साथ ही अकेलापन से तनाव को दूर करने के लिए तरह तरह के नशा का प्रयोग करना है। दुर्गा पूजा के कारण कोरोना जांच में कमी। दुर्गा पूजा त्यौहार को लेकर पूरा शहर तैयारियों में जुट चुका है। बता दें, बाजारों में पहले की तरह से ही भीड़ दिख रही है, लेकिन इन सब के बीच हर दिन कोरोना मरीज भी मिल रहे हैं। इसमें सबसे अधिक ranchi से ही मरीजों के मिलने की संख्या है। साथ ही कोरोना जांच करवाने वालों की संख्या भी पिछली माह की तुलना में तीस प्रतिशत कम हुई है। दूसरी ओर त्यौहार शुरू होते ही एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। हालांकि स्वस्थ होने वालों की संख्या भी बढ़ी है। इस कारण अभी एक्टिव केस की संख्या ranchi में तैंतालीस है।
झारखंड में मानसून की वापसी शुरू। मौसम विभाग के अनुसार राज्य से मानसून की वापसी शनिवार की दोपहर से शुरू हो गई है। मानसून का विड्राल लाइन इस वक्त मेदिनीनगर के ऊपर से गुजर रहा है। अगले तीन दिनों में पूरे राज्य से मानसून की वापसी शुरू हो जाएगी। इसके लिए राज्य में बेहतरीन स्थिति बन रही है। हालांकि लौट रहा मानसून काफ़ी कमजोर है। ऐसे में किसी प्रदेश में अभी भारी बारिश की संभावना नहीं है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि राजस्थान, गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, हिमाचल, उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों से मानसून की वापसी जारी है। ब्लैक फंगस से एक महिला की मौत। रिम्स में इलाजरत एक अठहत्तर वर्षीय बुजुर्ग की मौत ब्लैक फंगस से हो गई है। बता दें, रिम्स के डेंगू वार्ड में इलाज चल रहा था, जहां इसकी हालात लगातार खराब होती चली गई और शनिवार को उसने दम तोड़ दिया है। इसके बाद रिम्स में एक भी ब्लैक फंगस का मरीज नहीं बचा है। बता दें, पंद्रह दिन पहले ब्लैक फंगस से एक और मरीज की मौत हुई थी, जबकि एक माह पहले भी ब्लैक फंगस से ही एक महिला की मौत हुई थी। शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षक संघ की कमेटी का पुनर्गठन। शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षक संघ की आम सभा बैठक रविवार को डॉक्टर रामदयाल सिंह मुंडा पार्क मोराबादी में हुई। बैठक की अध्यक्षता संघ के अध्यक्ष हेमंत कुमार ने की। इस दौरान शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षकों की विभिन्न मांगों और समस्याओं पर चर्चा की गई। संघ की केंद्रीय कमेटी का पुनर्गठन और विस्तार भी किया गया। बता दें, नई कमेटी में प्रवीण सिंह संरक्षक चुने गए, वहीं हेमंत कुमार अध्यक्ष पद पर बने हैं। कोरोना से मृत शिक्षकों के आश्रितों के लिए सरकार का अहम फैसला। कोरोना संक्रमण की वजह से सरकारी स्कूलों के जिन शिक्षकों की मृत्यु हुई है, उनके आश्रितों को नौकरी मिलेगी। बता दें, शिक्षकों के आश्रितों की अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से रिपोर्ट तलब की है। कोरोना काल में जिन शिक्षकों की जान चली गई है, उन्हें सेवांत लाभ मिला है या नहीं और उनके आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति के लिए क्या कार्रवाई की गई है, इसकी जानकारी देने को कहा गया है। 25 लाख के इनामी नक्सली समेत 10 पर देशद्रोह। भाकपा माओवादी के खिलाफ सरकार सख्त दिखाई दे रही है। बता दें, इस दिशा में शासन और प्रशासन कुख्यात नक्सलियों के विरोध देशद्रोह का मुकदमा चलाए जाने की तैयारी कर रहा है। पिछले दिनों नक्सली मोतीलाल के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलाने का प्रस्ताव जिला प्रशासन ने भेजा गया है। बता दें, इसी कड़ी में 25 लाख के इनामी भाकपा माओवादी के स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य अजय महतो सहित 10 नक्सलियों के खिलाफ 13 यूएपी एक्ट के तहत अभियोजना चलाया जाएगा।
धनबाद के बीसीसीएल ब्लॉक दो अंतर्गत बेनी डी मेन साइडिंग तथा केसरगढ़ रेल साइडिंग के सील पिकर मजदूर पिछले चार दिनों से बकाया वेतन तथा हाई पावर कमेटी गठित वेतन की मांग तथा छंटनी के विरोध को लेकर आंदोलन पर थे। बता दें, रविवार को पुलिस और सीआईएसएफ ने लाठीचार्ज कर इनका आंदोलन समाप्त कराया। लाठीचार्ज की कार्रवाई से भगदड़ मच गई। बता दें, महिला मजदूरों को हिरासत लिया गया। इस दौरान एक महिला मजदूर की तबीयत भी बिगड़ गई है। पूजा में अलर्ट रहेगा स्वास्थ्य विभाग। दुर्गा पूजा में स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर रहेगा। बता दें, इस बार भी कोरोना संक्रमण को देखते हुए दुर्गा पूजा में मेले का आयोजन नहीं किया जा रहा है। इसके बावजूद विभाग को अंदेशा है कि पूजा में श्रद्धालु पंडाल देखने आएंगे। इसके देखते हुए विभाग प्रमुख पूजा पंडालों के आसपास एम्बुलेंस की तैनाती करेगा। विभागीय स्तर पर इसकी तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें, अष्टमी से दसवीं तक यह व्यवस्था पूरे जिले में लागू की जाएगी। रविवार को सभी दुकानें खोलने की मिली विशेष छूट का सच। ranchi जिला प्रशासन ने भ्रामक खबर का खंडन करते हुए जानकारी दिया है कि सोशल मीडिया और विभिन्न माध्यमों से भ्रामक खबर प्रकाशित की जा रही है कि फेस्टिव सीजन को देखते हुए रविवार को सभी तरह की दुकानों और संस्थानों को खोलने के लिए विशेष छूट दी गई है। बता दें, राज्य सरकार द्वारा पूर्व में जारी किए गए दिशा निर्देशों के अलावा किसी भी तरह की नई गाइडलाइन जारी नहीं की गई है। धन्यवाद।